हलो दोस्तों नमस्कार मैंने टवर्त अधरी यहां पर हम बात करने वाले हैं अध्यापक वर्ती परिक्षा 2023 L1 में क्या कटॉप रह सकती है इससे पहले भी मैंने 2-3 दिन पहले L1 की जो जनरल की एक्सपेक्टेड कटॉप व्यू है वो आपके सामने रख दिया था लगवग L2 के सभी सब्जेक्ट का भी वापे व्यू दिया था केवल जनरल केटेग्री का काफी साथी लगतार कमेंट कर रहे थे कि बाकी केटेग्रियों की क्या कटॉप रह सकती है तो यहां हम विश्तरत रूप से केवल L1 की कटॉप पर चर्चा करेंगे याँ पर सबसे पहले देख लेते हैं हम 9TSP की बात यहां पर कर रहे हैं जैसा कि आपको पता है कि 9TSP में 17563 पोस्ट है जिसमें जनरल की मैंने आपको बता दी है कि जनरल मेल की यहां बात करें तो 193 से 1955 तक कटॉप रह सकती है फीमेल की यहां पर आपको एक दो नंबर कम देखने को मिल सकती है 190 से लेके 192 तक जा सकती है दोस्तों इसी तरह हम EWS की बात करें तो EWS में मेल की जो कटॉप है 183 से लेके 185 तक आपको देखने को मिल सकती है और female की बात करें तो 180 से लेके 182 तक आपको देखने को मिल सकती है बात करें OBC केटेगरी की तो OBC में 188 से लेके 190 तक जा सकती है और female में 186 से लेके 188 तक जा सकती है दोस्तो MBC की बात करें तो MBC में 173 से लेके 177 तक जा सकती है और female में आपको यहां पर काफी कम देखने को मिल सकती है 158 से लेके 160 तक SC केटेगरी की बात करें तो SC में male की 132 से लेके और 144 तक आपको देखने को मिल सकती है दोस्तो female की बात करें तो 168 से लेके 170 तक कटॉप आपकी जा सकती है SC केटेगरी की बात करें तो SC में male की 162 से लेके 164 तक और female में 153 से लेके 155 तक कटॉप रह सकती है हें अंत में जो साथी वीडियो को देख रहे हैं यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो जदा-जदा वीडियो को सेर करें आपके अन्य शात्यों के लिए ब्ही और आपके कितने-कितने अंक आ रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर करें क्या आप सभी इस कटॉप यू से सहमत हैं अपनी अपनी केटेगरी से वो भी जरूर सेयर करें धन्यवाद